आज के नौवें दिन में आपका स्वागत है। आज से आप समृद्धि की ओर आगे बढ़ेंगे। तो जीवन के इस सुनहरे नियम को हमेशा याद रखना कि कृतज्ञता यानी समृद्धि और कृतघ्नता यानी अभिशाप। जीवन के हर एक आयाम को यह नियम लागू होता है, धन, वैभव, समृद्धि, स्वास्थ्य, नौकरी या रिलेशंस। आपको शायद धन की यानी पैसों की कमी महसूस हो रही होगी, फिर भी आपके पास जो कुछ भी है उसके लिए कृतज्ञता, gratitude ही व्यक्त करना है। जितना ज़्यादा कृतज्ञता, धन्यवाद व्यक्त करोगे उतना और ज़्यादा पाओगे, और फरियाद, कंप्लेंट्स ज़्यादा करोगे तो जो है वो भी छीन जाएगा। इस लेसन में हमें हमारी संपत्ति, प्रॉपर्टी के लिए जो फरियादें हैं उसे आभार भाव में बदलने की कला सीखनी है। इससे आपको डबल फायदा होगा। एक, कंप्लेंट बंद करने से आपका धन कम होना रुक जाएगा, और दूसरा, gratitude करने से और ज़्यादा धन आपकी ओर आकर्षित होगा। हम में से ज़्यादातर लोगों को खुद ही पता नहीं होता है कि वे खुद हमेशा पैसों के लिए कंप्लेंट करते रहते हैं। पैसों के बारे में रोना धोना चालू रहता है। हमारे मन में पैसों के बारे में सतत तुलना यानी कंपैरिजन, ईर्ष्या या अभाव, कमी के विचार चलते रहते हैं और कभी-कभी शब्दों से भी बोलते हैं। पैसों के प्रति यह मानसिक या शाब्दिक फरियाद या चिंता हमें और ज़्यादा गरीब बनाती है। हमारा सबसे नापसंद काम बिल भरना होता है। जब बैंक में या जेब में पैसा नहीं होता है, बिल भरने की समस्या हमें बहुत बड़ी लगती है। मन ही मन बहुत कुछ नेगेटिव बातें चलती है, फरियादें चलती है, पर इतना याद रखिए, यह फरियाद यानी गरीबाई, यह फरियाद यानी गरीबाई को आमंत्रण, यानी इनविटेशन टू पॉवर्टी। पर जब भी आपके सामने बिलों का प्रवाह आए तब आप उससे देख देख के फरियाद ना करें या दुखी ना हो। जब जेब में पैसे न हो तब कृतज्ञता व्यक्त करने का कार्य बहुत ही ज़्यादा कठिन होता है, पर आपको यह सबसे कठिन कार्य ही करके दिखाना है। जीवन में समृद्ध होने के लिए आपको संपत्ति से जुड़ी हर एक वस्तु के लिए कृतज्ञता, gratitude दिखाना है, और उसमें से एक कार्य बिलों के प्रति बुरी नज़र से न देखना भी है। देखिए, यह बिल आपके पास आया कहाँ से? आपको कोई चीज़ या कोई सेवा मिली है तभी उसी का बिल आपके पास आया है ना। तो उस सेवा के प्रति आभार प्रकट करने की बजाय हम अगर खर्चे बिल के लिए कंप्लेंट करेंगे तो वो नहीं चलेगा। आपको बिल्कुल विरुद्ध सोच और कार्य करना है। जिन्होंने बिल भेजा है उनका मन ही मन आभार प्रकट करना है। बहुत ही इजी लगती यह क्रिया, बहुत ही कठिन है। बिल भेजने वाले का आभार तो हम व्यक्त नहीं करेंगे, पर उल्टा असंतोष ही होगा कि लुट गए। अगर आप अगर यह gratitude को अगर आप gratitude की क्रिया कर सकते हो तो आप money magnet बन जाओगे, यह पक्का है। money magnet बनने के लिए सेवा या चीज़ों के लिए कृतज्ञता प्रकट करनी अनिवार्य है। उदाहरण के लिए आपके घर का किराया यानी रेंट या हफ्ता इंस्टॉलमेंट जब देने का होता है तब आपको बहुत तकलीफ होती है, सही है ना? कभी आपने सोचा है कि किराए का ही सही पर घर तो है ना? बैंक वाले अगर लोन ही नहीं देते, मकान मालिक अगर किराए पे घर न देते तो मैं रास्ते पे आ गया होता। शायद हम लोगों को में से बहुत सारे लोग फुटपाथ पे आ जाते। तो चलिए मकान मालिक और लोन देने वाली बैंकों या संस्थाओं को आभार मानते हैं कि उनके कारण घर तो मिला। कई लोग पेट्रोल, डीजल, गैस को गा, जब गाड़ी में भरवाते हैं तब पैसे निकालते समय भी जी को अच्छा नहीं लगता, अंदर से दुखी सा फील होते हैं। पर ऐसा सोचे अगर गाड़ी में पेट्रोल नहीं होता तो मैं रोज़ नौकरी या धंधे के लिए कैसे जा पाता। गैस बिल, लाइट बिल जब भर भरने का समय आए तो मन ही मन बुरी भावना की बजाय धन्यवाद बोलिए। आपके घर में रसोई बना पाने के लिए गैस का और लाइट, फैंस, एसी जैसी सुविधा के लिए इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का आभार मानिए। अगर बिजली, इलेक्ट्रिसिटी ही ना हो तो lights, fans, AC, heater, refrigerator, oven, computer, पानी की मोटर कुछ भी नहीं चलता। जब इंटरनेट बिल या रिचार्ज करे तब भी कृतज्ञता की फीलिंग्स, आभार भाव ही व्यक्त करे। दुनिया भर की इंफॉर्मेशंस और ज्ञान जो इंटरनेट से हम ले पाते हैं उसके लिए जितना आभार व्यक्त करें कम है। आप और मैं अभी इस इंटरनेट के कारण ही अभी इस वीडियो के साथ माध्यम से जुड़ पाए हैं। फ़ोन, मोबाइल बिल भरने भरते या रिचार्ज करते समय केवल आभार, thank you ही बोले। जिस व्यक्ति से आपका काम था उनसे संपर्क फ़ोन की वजह से ही हो पाया। आपका पेट्रोल बचा, पैसा बचा, समय की बचत हुई। मित्रों, सगे संबंधियों के साथ रिलेशन भी मैं मेंटेन कर पाया। ईमेल, सोशल नेटवर्किंग वर्किंग सभी के लिए आभारी होना चाहिए। उन कंपनियों को आप आप पर कितना विश्वास है कि महीने भर आपको सेवा देने के बाद आपको बिल भेजा है। rhonda byrne अपने एक्सपीरियंस लर्निंग से कहते हैं कि जब भी आपके पास कोई बिल आए तब मन ही मन thank you बोलकर उस बिल पर लिख दीजिए thanks paid. हर एक बिल के पीछे लिखे thank thank you for the money, पैसों के लिए धन्यवाद। आप अपनी भाषा में बिल भरने के बाद thanks paid लिख दीजिए। आज आप यह प्रयोग कीजिए। आपके पुराने कई बिल पड़े होंगे, वो उठाइए, उस पर लिख दीजिए thank you for the money. आपके पास बिल भरने के पैसे हो या ना हो, आज से आपको यह कृतज्ञता व्यक्त करनी ही है। आप अगर अपने बिल ऑनलाइन भरते हो तो उस बिल को आप अपने ईमेल पर फॉरवर्ड करके सब्जेक्ट वाली लाइन में लिख दीजिए thank you for the money.
आज आप पास्ट में चुकाए हुए पुराने दस बिल निकालिए, सबके ऊपर कृतज्ञता भाव लाकर लिख दीजिए, thanks paid. जब आप लिख रहे होते हैं तब सच्चे दिल से पैसे होने के लिए आभार मानना है, केवल लिखने के लिए लिखना नहीं है। भावना, फीलिंग्स इंपॉर्टेंट है। उस बिल को भेजने वाले भेजने वाले की वस्तु या सेवा के बदले में आभार भाव लाना है। कृतज्ञता की मात्रा जितनी ज़्यादा उतने ज़्यादा पैसे खींचने की शक्ति यानी चुंबकीय शक्ति, money magnet और ज़्यादा। आज से आपको हमेशा के लिए यह आदत डालनी है कि जब भी कोई बिल आए तुरंत खुश हो जाए और जो सेवा या चीज़ मिली उसके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करनी है। बिल पे वह मैजिकल वर्ड्स लिखने हैं, thanks paid. अगर बिल पे करने के लिए पैसे नहीं है तो कृतज्ञता की जादुई शक्ति का उपयोग कीजिए। बिल के पीछे लिख दीजिए thanks for the money और मन में गहरा विश्वास रखें कि पैसों की व्यवस्था हो ही जाएगी। जैसे जैसे हर एक बिल के पे करने के साथ आप कृतज्ञता, gratitude दिखाओगे, वैसे वैसे आपकी संपत्ति में बढ़ोतरी होती जाएगी। gratitude यानी आपके पैसों के साथ जुड़ी सुनहरी चेन, उस चेन के कारण आप जो भी खर्च करोगे वह पैसे घूम फिर के आपके पास ही आएंगे या और भी ज़्यादा पैसे आपके पास आएंगे। याद रखना, आपका फ़ायदा आप कितना खर्च कर रहे हैं उसके ऊपर नहीं, आप कितना ज़्यादा gratitude दिखाते हो, फील करते हो उसमें है। हज़ार रुपये का बिल भरते समय मन में बिल्कुल दुखी हुए बगैर कृतज्ञता फील करोगे तो आपको दो हज़ार या उससे भी ज़्यादा मिलेंगे। विश्वास रखें, कृतज्ञ बने। साथ साथ रोज आपको ये भी याद रखना है कि डे वन, डे टू का लेसन तो रोज रोज के एक लेसन के साथ करना ही है। पूरे आठ दिनों के लेसन्स विश्वास और नियमितता से करने के कारण आपके जीवन में बदलाव शुरू हो चुका है। All the best. Thank you, thank you, thank you.